होली और शब बारात के त्योहार के मद्देनजर पुलिस प्रशासनिक अधिकारियों की बैठक हुई। इस बैठक की अध्यक्षता पुलिस कमिश्नर डॉक्टर प्रीतिंदर सिंह और जिलाधिकारी नवनीत सिंह ने संयुक्त रूप से की। इस बैठक में ज़िले के सभी जिम्मेदार पुलिस प्रशासनिक अधिकारी मौजूद रहे।
जिलाधिकारी नवनीत सिंह चहल एवं पुलिस आयुक्त प्रीतिंदर सिंह की अध्यक्षता में कलेक्ट्रेट सभागार में बैठक संपन्न हुई। इस बैठक में होली का त्योहार व शब बारात पर्व को सकुशल संपन्न कराए जाने और ज़िले में कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए समस्त अधिकारियों व पुलिस प्रशासन के साथ मंथन हुआ। होली का त्योहार 7 मार्च से प्रारंभ होकर तीन दिवस तक चलेगा तथा शब बारात का भी पर्व 7 मार्च को होने से सभी समुदायों के बीच पीस कमेटी की बैठक संपन्न कराने के निर्देश दिए गए। आगरा ज़िले में 3205 स्थलों पर होलिका दहन, छह शोभा यात्रा, ताजगंज में एक बड़ा दंगल तथा छह बड़े मेलों का आयोजन किया जाता है। जिलाधिकारी ने बैठक में संबंधित विभागों से आगामी त्योहारों को लेकर तैयारी व कार्य योजना की जानकारी प्राप्त। स्वास्थ्य विभाग को आगामी आकस्मिक स्थिति से निपटने के लिए एंबुलेंस की व्यवस्था सुनिश्चित करने व होली पर कर्मचारियों की छुट्टियाँ रद्द करने के आदेश दिए। बैठक में पुलिस आयुक्त द्वारा बताया गया कि होली के दिन सभी प्रकार की शराब की दुकानें बंद रहेंगी। उन्होंने पुलिस विभाग के अधिकारियों को निर्देशित करते हुए कहा कि सभी यह कड़ाई से सुनिश्चित करें, शराबबंदी के दिन बैकडोर एंट्री न हो, नकली व जहरीली एवं अनाधिकृत शराब बिक्री न हो, अवैध शराब भट्टी भी संचालित न हो तथा इस हेतु वृहद जाँच अभियान चलाएँ व लगातार क्षेत्र में भ्रमण पर रहें। उन्होंने शराब पीकर वाहन न चलाने, होली के अवसर पर भड़कीले व अश्लील गाने न चलाने को निर्देशित किया। बैठक में अग्निशमन विभाग द्वारा बताया गया कि 21 फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ सभी जगह चिन्हित करके लगाई जाएँगी। इस पर पुलिस आयुक्त महोदय ने निर्देश दिए कि त्योहार के अवसर पर कोई भी फायर ब्रिगेड की गाड़ी स्टेशन में न रहे, सभी वाहन क्षेत्र में भ्रमणशील रहेंगे। बैठक के अंत में एडीएम सिटी ने कंट्रोल रूम की स्थापना की जानकारी दी, जिसमें अधिकारियों व कर्मचारियों की ड्यूटी 24 घंटे लगाई गई है। Control room number two two six zero double five zero है। सी न्यूज के लिए विजय बघेल की रिपोर्ट।